यमन का हुटी हर वो कोशिश कर रहा है जिससे इसराइल का ध्यान गाजा और हिजगुला से हट कर उसकी तरफ आ जाए ताकि इसराइली सेना हिजगुला के खिलाब पून युद के लिए मैदान में ना उत्रे और वो इसी कड़ी में बार बार लाल सागर में इसराइल और अमेरिकी जहाजों पर भीशन हमले कर रहा है यहाँ तक कि अब हूती के हाथ लंबी दूरी वाली हाइपरसॉनिक मिसाइले भी लग चुकी हैं जिससे उसने 25 जून 2024 को में सी सारावी जहाज के उपर हमला करने का दावा किया था और अब हूती कह रहा है कि उसने इराक के प्रतिरोधी समू के साथ मिलकर इसराइल के कबजे वाले फिलिस्तीन के हाइफा बंदरगाह पर MSC मेंजैनिलो जहाज पर एक बड़ा हमला किया है हूती का कहना है कि उसने जहाज पर कई ड्रोन हमले किये हैं और इस हमले को लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याया सारी ने भी कहा है कि कबजे वाले फिलिस्तीन के हाइफा बंदरगाह पर MSC मेंजैनिलो पर सईयुक्त रूप से हमला किया गया प्रोन इसने पर लाजे परिक्ता पर्वक्ता बंदराखा है श्राइब कर दावे को लेकर इस्राइल की सेना की तरफ लेकित, प्रवक्ता ने इसको लेकर कहा कि उन्हें हाइफा बंदरगाह पर इस तरह की असमान्य घटना का कोई संकेत नहीं मिला है। आपको बता दे कि हूती ने जिस जहाज पर हमला करने का दावा किया है उस पर पुर्तगाल का जंडा लगा हुआ है। इस सब के बीच बड़ी बात ये है कि हूती ने हाल ही में एक हाइपरसॉनिक मिसाइल का वीडियो जारी किया था जिसमें उस ने इस मिसाइल को हाटेम टू टाइप हाइपरसॉनिक मिसाइल बताया था। और सबसे एहम बात यह है कि हूती ने पहली बार इस मिसाइल से वीडियो के जरिये परदा उठाया है हूती का कहना है कि उसने इस मिसाइल से अरब सागर में MSC सारावी इसराइली जहाज पर हमला किया था हूती ने दावा किया था कि उसने इस जहाज पर एडन की खाड़ी से करीब साड़े चार सो किलो मीटर दूर निश्टून के दक्षिन पस्चिम में अटैक किया था और ये इलाका ओमान बॉर्डर से काफी करीब है और गौर करने वाली बात ये है कि जिस इलाके में ये हमला हुआ वहाँ पर यमन की निर्वासित सरकार का नियंतरन है हाला कि हूती हर बार अपने हमले को सटीग बताता है जबकि MSC सारा को लेकर ब्रिटेन की मेरे टाइम ट्रेड और्गनाइजेशन का कहना है कि उन्हें सूचना मिली थी कि जहाज के करीब एक धमा का हुआ है लेकिन इस हमले में जहाज के क्रू और चालक डल सुरक्षित है कि आप हुआ है